हेलो दोस्तों, आज मैं बात करने जा रहा हूँ फ्लूनर 10 एम जी टैबलेट के बारे में। आज बात करेंगे कि इसके फ़ायदे क्या हैं, इसका डोज क्या है और यह किस प्रकार काम करता है, इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं और इस दवा के इस्तेमाल के दौरान कौन कौन सी सावधानियाँ को ध्यान में रखनी चाहिए। तो चलिए आज हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप इसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो बने रहें हमारे इस चैनल पे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें ताकि हम इसी प्रकार की और भी वीडियो लेकर आते रहें। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं इसके कंपनी के बारे में। तो इसे जेनो फार्मास्यूटिकल्स कंपनी ने बनाती है, जो बहुत ही अच्छी कंपनी है। और इसका कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें फ्लूनारिजिन दस एम जी मिला हुआ है। और इसका एमआरपी के बारे में बात करें तो इसका एमआरपी बावन रुपया पंद्रह पैसा है, जो दस टैबलेट के एक स्ट्रिप में आता है। और अब बात करते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो इसका मुख्य इस्तेमाल माइग्रेन में होने वाली सिर दर्द के इलाज में किया जाता है। अगर किसी पेशेंट को चक्कर आना या एक तरफ के सर दर्द होना या सिर दर्द के साथ साथ मतली या उल्टी होने पर एवं मिर्गी में इसे सहायक के रूप में दिया जाता है। और अब बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो इसे दिन में एक बार खाने से पहले या खाने के साथ लिया जा सकता है। इसे आमतौर पे शाम को लेना बेहतर माना जाता है, क्योंकि दवा लेने से नींद सी आ सकती है, इसलिए इसे रात को लेना बेहतर माना जाता है। इसे अपने डॉक्टर के सलाह के बाद ही इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि आपके डॉक्टर पेशेंट की स्थिति के हिसाब से दवा का सही खुराक निर्धारित करेंगे। और अब बात करते हैं यह किस प्रकार काम करता है। तो माना जाता है कि सिर दर्द में रक्त वाहिकाओं के फैलने के परिणाम स्वरूप माइग्रेन का दर्द होता है। फ्लूनर 10 एम जी टैबलेट एक रक्त वाहिकाओं के कसाव को बनाए रखता है और फैलाव को रोकता है, जिससे माइग्रेन से होने वाली सिर दर्द से राहत मिलती है। और अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इसका सामान्य साइड इफ़ेक्ट हैं जैसे नींद आना, थकान, भूख बढ़ना आदि इसके कॉमन साइड इफ़ेक्ट हैं। और अब बात करते हैं इसके सावधानियाँ के बारे में। तो इस दवा के इस्तेमाल के दौरान शराब का सेवन ना करें, हर दिन एक ही समय पे खाना खाएं, तेज़ रोशनी और अधिक तापमान से बचें, तेज़ संगीत और शोरगुल वाली जगहों पे ना जाएं और ध्यान केंद्रित करने वाली कोई कार्य ना करें।
अगर आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा हो तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब एवं लाइक ज़रूर करें। अगर आपके मन में कोई सवाल हो तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएँ।